नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं the knowledge express. टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को ये बता दूं कि मेरा कैमरा जो है अभी रिपेयर में है, इसलिए मैं फेस स्कैम वीडियो नहीं बना पा रहा हूं। इसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहता हूं। तो दोस्तों चलते हैं टॉपिक के तरफ। उससे पहले आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बगल में घंटी का निशान है जिसे दबा दें ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। मैं आज बात करने वाला हूं राजद पार्टी के सुप्रीमो लालू यादव जी के बारे में, जो अभी बीमार चल रहे हैं और इसी टाइम लोकसभा चुनाव भी है। उनके बेटे तेजस्वी जो राजद की पार्टी को अभी संभाल रहे हैं तथा राजद पार्टी की ओर से मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार भी हैं। तो चलिए देखते हैं लालू जी अभी कहाँ हैं और क्या हो रहा है उनके साथ। लालू प्रसाद यादव से मुलाकात पर रोक, जेल प्रशासन ने चिपकाया नोटिस। ये है इनकी बड़ी वजह। लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने पर जेल प्रशासनों ने नोटिस चिपका दिया तथा मुलाकात नहीं करने के लिए दिया जा रहा है। रांची के रिम्स में इल-, इलाजरत चारा घोटाले के चार मामलों के सजायाफ्ता राजद, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से सगाया या पराया कोई नहीं मिल सकेगा। बिरसा मुंडा जेल ने यहां पेइंग वार्ड ए ग्यारह में भर्ती लालू से किसी के भी मिलने पर पाबंदी लगाई है। इस शनिवार को लालू से कोई मुलाकात नहीं होगी। जेल प्रशासन की ओर से मुलाकात बंद करने से संबंधित नोटिस की दीवारों पर चिपका दिया गया है। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार के जेल अधीक्षक के हवालों से कहा गया है कि विधि व्यवस्था की समस्या के कारण सजावार बंदी लालू प्रसाद यादव से मुलाकात पर रोक लगाई गई है। फिलहाल यह रोक शनिवार 20 अप्रैल तक के लिए ही लगाई गई। बता दें कि इन दिनों राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव पर बीमारी के नाम पर अस्पताल में भर्ती रहकर राजनीति करने का चौतरफा आरोप लग रहा है। इससे पहले बिहार की सत्तारूढ़ पार्टी जदयू ने लालू के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए जेल से फोन पर राजनीतिक नसीहतें देने का आरोप लगाया गया था। बाद में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी लालू पर जेल से लोकसभा चुनाव, चुनाव प्रभावित करने और सियासत करने की शिकायत सार्वजनिक रूप से की थी। इसी बीच लालू की सुप्रीम कोर्ट में जमानत याचिका का विरोध करते हुए केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई ने भी लालू पर अस्पताल में राजनीति करने को लेकर हल्फनामा दायर किया था। मालूम हो कि बिहार में जदयू ने लालू प्रसाद यादव की ओर से लोकसभा चुनावों में राजद के उम्मीदवारों को हस्ताक्षरित सिंबल और लेटर दिए जाने पर आपत्ति उठाई है। पार्टी ने जेल में बंद लालू द्वारा हस्ताक्षरित राजद प्रत्याशियों के नामांकन प्रपत्र को खारिज करने की मा-, मांग चुनाव आयोग से की है। राबड़ी ने वीडियो कॉलिंग से बात की और कहा, चुनाव में जनता देगी जवाब। चारा घोटाला के मामले में सजायाफ्ता राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव से मिलने राजद के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष गौतम सागर राणा भी गए थे, लेकिन किसी को मिलने नहीं दिया गया। प्रदेश अध्यक्ष ने इसकी जानकारी बिहार के पूर्व सीएम राबड़ी देवी को दी।
इसके बाद राबड़ी ने गढ़वा के मीडिया कर्मियों से वीडियो कॉलिंग से बात की और राबड़ी देवी ने कहा कि क्या कारण है कि लालू प्रसाद से नहीं मिलने दिया गया। भारत सरकार बिहार व झारखंड की जनता से पूछना चाहती हूं कि लालू यादव क्या किए हैं, इसका जवाब जनता चुनाव में देने के लिए तैयार है। लालू से नहीं मिलने देने का फरमान गलत। राजद रिम्स में चिकित्सारत राजद सुप्रीमो से किसी को भी नहीं मिलने देने से संबंधित जेल प्रशासन के फरमान पर राजद प्रदेश ने आपत्ति जताई है। महासचिव मनोज पांडे ने इसे तुगलकी फरमान करार दिया है। कहा कि यह सब कथाकथित डबल इंजन वाली सरकार के इशार, इशारे पर हो रही है। उन्होंने कहा है कि लालू प्रसाद यादव की लोकप्रियता से घबराकर सरकार ने यह कदम उठाया है। तो दोस्तों, आज का टॉपिक यहीं पे खत्म होता है। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, क्योंकि अभी लोकसभा इलेक्शन 2019 चल रहा है तो इलेक्शन से ही संबंधित कुछ टॉपिक आपके सामने पेश करेंगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।